हेलो दोस्तों आप लोग मज़े में हैं अज संदे का दीन मैं आप लोगों के लिए एक बहुती खुशूरत ब्लोग बनने वाला हूँ मेरे चेनल पर या पहला ब्लोग है आप लोगों को सायद अच्छा लगे तो सबसे पहले मैं आपको अपना परिचे दे देता हूँ मैं अमर्जित मुक्या वेश ब्लोगों करता हूँ और मैं आप लोगों के लिए ब्लोग बनाने वाला हूँ तो हमारे पीछे बहुत ही अच्छा नजारा देखने को आपको मिल रहा होगा देखिए वहाँ पर बहुत सारे आम का पेर है कुछ दिन बाद ही आम फलने वाले हैं तो जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा हम लोग का जो माल्दजिला है या पूरे भादवस में आम के लिए बहुत ही खेमस माना जाता है क्योंकि आम को फलो का राजा माना जाता है और पूरे भादवस में माल्दजिला में ही आम का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है यहां पर देखिए आम का पेर बहुत सारा है दिखाई देने रहा है आप लोगों को इसके बगल में देखिए सरसो का खेत है यहां पर सरसो का खेत का पूरा खेत है बहुत सारा खेत है धेरो सारे देखिए दूर दूर तक आप लोगों को सरसो का जो खेत है देखने को मिल रह तो आप लोग देखिए और पास ही एक छोटा सथा तालाब है इस तालाब में सायधी मचली होगा मेगर यह तालाब सरसों को की जो खैत है सरसों के खैत में पानी देने कर हमें आता होगा सब्सक्राइब हमारे साह रहें ताकि आपको मैं अपने बीलोम में अच्छे जो बेक्ग्राउंड या जो इमेज है वो आपको दिखाने के कोशिस में लगा हूँ देखे मेरे पीछे ही आपको एक डिल बे का ट्रेक दिखने को मिल रहा हो यहां पर डिल गारी हमें साथ ही जाती रहती है इस पर खरे हो कि मैं आप लोगो को इस रिल लाइन का जो नजारा है ट्रेक है मैं आपको दिखा रहा हूँ देखे दूर दूर तक आपको दिखने को मिल रहा है इस तरह से दूर दूर तक ट्रेक साथ ही दिखने को मिलता होगा यहां पर इलेक्ट्रिक का जो लाइन है यह इलेक्ट् आपका जो एलेक्ट्रिक का जो इंजन है इसके माद्धियम से चल हो जाएगा तो आप लोग हमारे साथ जूरे है ताकि मैं आपको इस अच्छे चन्नाजरा को आप लोग को सियर कर सकूँ देखिए आपका उत्री उसके बाद दख्खिरी साइड में आपको दिखा रहे हैं र इस बीली के तार के माध्यम से ही रिल में जो इंजन है जिसको करेंट को सप्लाइ मिलेगा और रिल गारी चलने वाला है तो आप हमारे साथ जूरे रहे ताकि मैं आपको बहुत ही अच्छे अच्छे नजरा दिखा पाऊ यहां बगल में जो पोखरे देखे दिखाए थे द अच्छे के बगलाए जो आpri बजग है जोरे दिखाए थे कि ए बगलाए जब एापना है जोए थे जोड़रे जोड़रे बगलाए जोड़रे है तोछे कि ए ग्लावश और पाऊशने है जोड़रे.